Hello everyone, welcome back to my channel ECH Education. Today I am going to explain class 7th Honeycomb poem number 4 Chivvy. This poem is written by Michael Rosen. And ये पोएम जो माइकल रोजन ने लिखी है उन्हीं की लाइफ का एक छोटा सा इंसिडेंट है जो यहाँ पर उन्होंने शेयर किया है और इस इंसिडेंट में बहुत बच्चे इन्वॉल्व भी हैं और हमेशा रहेंगे भी शायद। देखते हैं, चलिए पढ़ते हैं। Ask yourself as well as your partner, do you like to be always told what to do or not to do? Do grown ups do this in your experience? इसमें ये बताया जा रहा है कि आप अपने पार्टनर से ये पूछो कि आपकी जो पार्टनर है वो हमेशा ये चीज़ को पसंद करते हैं कि उन्हें कोई टोके कि ये मत करो वो मत करो, जब वो बड़े हो जाएं और बड़े लोग उनको टोके। ये एक्सपीरियंस आपके पार्टनर ने फील किया ही होगा। व्हेन, अब ये जो देखो माइकल की बात चल रही है, जब माइकल पाँच साल का था उसके बारे में बताया जा रहा है। When Michael was five year old his mother took him to a nearby school for admission. Michael जब पाँच साल का था तो उनकी जो मम्मी थी उसको एडमिशन के लिए पास के ही किसी स्कूल में लेकर गई। The teacher asked, what does your mother call you at home child? Michael don't came the confident reply. अब वहाँ पर टीचर उनसे पूछती है, बेटा आपको आपकी मम्मी घर में क्या कहकर बुलाती है? माइकल बड़ी कॉन्फिडेंटली रिप्लाई देता है, मुझे बोलती है माइकल डोंट. मतलब ये है कि माइकल पाँच साल का है और उसको ये नहीं समझ में आया कि मेरी मम्मी जो मुझे बार बार बोलती है ना ये मत करो, don't do this, don't do this, and मतलब जो डोंट का यूज़ है, डू डोंट, ये वाली जो चीज़ है, तो उसको ऐसा लगा मेरा नाम माइकल डोंट ही है जो मेरी मम्मी मुझे प्यार से बुलाती है। इतना छोटा बच्चा सिर्फ इतना ही समझ पा रहा है। चलिए अब इस पोएम को हम आगे पढ़ते हैं कि एक्चुअली में ये पोएम में है क्या। बहुत इंटरेस्टिंग पोएम है और बच्चों के ऊपर तो काफ़ी ये कहा जाएगा कि बड़े लोग अनजाने में ऐसा कुछ बच्चों के साथ कर देते हैं कि बच्चे अच्छे से ग्रोन अप नहीं कर पाते। इट मीन्स हम उनको हमेशा जो टोकते रहते हैं उस टोकने से उनकी जो एक्टिविटीज़ है या फिर उनके अंदर जो स्किल है वो डेवलप नहीं हो पाती और हमें पता भी नहीं पड़ता है कि वो स्किल डेवलप ना होने का कारण वी आर, हम हैं। चलिए पढ़ते हैं। Grown up say things like speak up, don't talk with your mouth full, don't stare, don't point, don't pick your nose. अब देखिए जो बड़े हैं, ग्रोन अप्स इट मीन्स जो हमसे बड़े हैं, वो हमें ये चीज़ें अक्सर कहा करते हैं। किस तरह की चीज़ें बोलते हैं? स्पीक अप, ज़ोर से बोलो। अगर जैसे छोटा बच्चा है उसको उसकी मम्मी पढ़ा रही है या पापा पढ़ा रहे हैं, बड़े भाई बहन पढ़ा रहे हैं और वो धीरे से बोल रहा है ए फॉर एप्पल तो आप बोलोगे स्पीक अप ज़ोर से बोलो। तो बेचारा डर के मारे ए फॉर एप्पल कई बार इतनी ज़ोर से बोलते हैं कि हम लोग ही हंसने लगते हैं, वाह क्या एनर्जी के साथ बोला है, ठीक है। तो ये बड़े लोग बोलते हैं ज़ोर से बोलो, don't talk with. अगर कुछ खा रहे हैं हम लोग, छोटे बच्चे जो रहते हैं उनको नॉर्मली कुछ मैनर्स नहीं समझ में आते हैं तो हम धीरे धीरे सिखाते भी, लेकिन सब लोग का सिखाने का तरीका अलग अलग होता है, है ना। तो कभी वो मुंह भरा रहता है उनका खाने से और वो उसी भरे हुए मुंह में वो वो करके बोलते हैं, तो उस चीज़ के लिए भी वो डांट खाते हैं कि ऐसे मत बोलो, don't stare, घूरो मत। अगर वो किसी चीज़ को घूर रहा है, देख रहा है कंटिन्यूसली, तो उसको वहाँ पर भी टोक दिया जाता है। कई बार ऐसा होता है बच्चे घूर रहे रहते हैं लेकिन वो कुछ सोच रहे रहते हैं, तो आप उनकी जो थिंकिंग स्किल है उसको भी स्पॉइल करने लगे रहते हो। डोंट पॉइंट, इट मीन्स अगर छोटा बच्चा है तो बोलते हैं उसकी मम्मी, उसकी मम्मी ने मुझे डांटा, या फिर वो भैया ना आज वहाँ खेल रहे थे। इट मीन्स आप पॉइंट आउट कर रहे हो अपनी मम्मी को, पता है आपकी मम्मी हाथ नीचे कर देती है, अरे उसे उंगली मत दिखाओ, उंगली दिखा के मत बताओ, ऐसे ही बताओ ना उसके बारे में, तो आप वहाँ पर भी उसे टोक रहे हैं। डोंट पिक योर नोज़, छोटे बच्चे की अक्सर आदत होती है, क्या होती है, एक गंदी आदत होती है, वो होती है नाक में उंगली डालना, तो आप उसके लिए भी उसे टोकते हैं। ये टोक, ये वाली जो आदत है ना, डोंट पिक योर नोज, ये बहुत अच्छी टोकने की आदत है, मतलब इसको तो टोकना ही चाहिए, है ना। Next, sit up, say please, less noise, shut the door behind you, don't drag your feet, haven't you got a hanky, take your hands out of your pockets. अब देखिए, अब हम क्या बोल रहे हैं, सीधा बैठ जाओ, है ना। यदि आप कुछ बोल रहे, किसी से कुछ मांग रहे, एक गिलास पानी दे दो, या तो आप क्या बोलोगे, प्लीज़ नहीं बोल सकते, मतलब प्लीज़ बोलो। अगर आप किसी चीज़ में खेल रहे तो नॉर्मल सी बात है, बच्चे खेलेंगे तो शोर तो हो गए, लेकिन कई बड़े लोग क्या करते हैं, घर से बाहर निकलते बोलते एक आवाज़ कम करो, शोर मत मचाओ, धीरे बोलो, लाइक दिस, ये इंटरप्शन हो गया। बेचारे बच्चे खेलेंगे तो आवाज़ तो होगी ही, अब आप बिना आवाज़ के खेल लो तो वो तो मोबाइल ही है जो बिना आवाज़ के सब कुछ हो सकता है, इसीलिए तो बच्चे मोबाइल में घुस रहे हैं। कुछ बड़ों की गलती हो जाती है। Shut the door behind you, मतलब कई बार बड़े लोग की भी हैबिट होती है और छोटे बच्चों की तो होती ही है कि वो जब घर से बाहर निकलते तो दरवाज़ा बंद ही नहीं करते, खोल के चले जाते। अक्सर डांट खाते हैं, बड़े भी और बच्चे भी डांट खाते हैं कि भाई दरवाज़ा तो बंद कर दो, जो तुम बाहर निकल गए पीछे तुम्हारा दरवाज़ा खुला रखा हुआ है। डोंट ड्रैग योर फीट, कई बच्चे होते हैं जो अपने पैर को घसीट के चलते राक्षस भूत की तरह, बड़े तकलीफ़ में है जैसे, तो उनको बोला जाता है भैया पैर घसीट के मत चलो, तरीके से चलो। हैवंट यू गॉट हैंकी, कई होते हैं जो जैसे कि किसी को छींक आ गई तो वो अपना हाथ यूज़ कर लेते, लेकिन उस टाइम उनके जो बड़े रहते वो बोलते हाथ यूज़ किए हो, तुम्हारे पास हैंकी नहीं है क्या? अरे हैंकी होता तो बेचारे यूज़ कर लेते, लेकिन उसके लिए भी टोका जाता है कि भैया छींक आने से पहले अपनी जेब को टटोल लो, जेब से हैंकी निकाल लो, नहीं है तो कहीं जाने से पहले हैंकी रख लो।
और फिर बोलते हैं take your hands out of your pocket. कई बच्चे होते हैं जो अपनी पॉकेट के अंदर हाथ डाल के रखे रहते हैं, उनको भी बोलते हैं आप पॉकेट से हाथ निकाल लीजिए। और अक्सर बड़े लोग अपनी पॉकेट में हाथ रखकर ही बात करते हैं, अगर आपने नोटिस नहीं किया है तो नोटिस करके ज़रूर देखिएगा। <laughs> ठीक है, चलिए। <clears throat> Pull your shoes, uh, sorry, pull your socks up, stand up straight, say thank you, don't interrupt, no one thinks you are funny, take your elbow off table, off the table. अब ये बोलते हैं, देखिए अपने जो सॉक्स, छोटे बच्चे हैं, कई बार सॉक्स खेलते चलते कूदते फिरते नीचे हो जाते हैं, तो उनको बोलते हैं अरे अपने सॉक्स को थोड़ा ऊपर की तरफ खींचो, नीचे आ गए हैं वो, सुकड़ गए हैं, इस तरीके से बोलते हैं। स्टैंड, स्टैंड अप स्ट्रेट मतलब सीधा खड़ा रहो। अरे कई बार थक जाते बच्चे तो झुक भी जाते, तो उनको झुकने का भी अधिकार नहीं है। फिर बोलते हैं कुछ चीज़ कोई दे रहा है तो थैंक यू बोलना सीखो। हाँ ये बहुत अच्छा है कि आप उनको डोंट पिक द नोज़ बोलो, मतलब नाक में उंगली मत डालो, सीधे खड़े, ओ सॉरी, आप उनको थैंक यू और प्लीज़ और सॉरी ये तीन कट से ये सिखा रहे, ये अच्छी चीज़ है। डोंट इंटरप्ट, किसी चीज़ में इंटरप्ट मत करो। मतलब कई बच्चों की हैबिट होती है कि दो लोग बोल रहे हैं तो बीच में वो बोल देते हैं, ये भी एक अच्छी चीज़ है, ये चीज़ भी सिखानी चाहिए। मतलब दो तीन चीज़ इसमें बड़ी अच्छी हैं। फिर उसके बाद बोल रहे हैं कि तुम ये मत सोचो कि तुम सबसे ज़्यादा फ़नी हो, उसको फिर डांट भी पड़ रही है। और फिर उसको बोल रहे हैं अगर वो डाइनिंग टेबल पे खाना खा रहा है, एल्बो, अपनी एल्बो को रख लिया, अपनी कोहनी को रख लिया, तो उसको बोलते हैं अपने हाथ को नीचे की तरफ रखो, कोहनी टेबल की तरफ मत रखो, टेबल के ऊपर मत रखो। मतलब उसको ये कर्टसी सिखाने हम शुरू कर देते हैं और वही कर्टसी में से फिफ्टी परसेंट हम भूल जाते हैं। ये इस पोएम में बताना चाह रहा है कि बच्चों को इतना मत टोको कि उनकी क्यूरियोसिटी भी ख़त्म हो जाए और कोई उनकी लर्निंग स्किल है जो बहुत ही अच्छी है वो भी ख़त्म हो जाए। क्योंकि कई बार हम टोक टोक के बच्चे को कंप्रेस कर देते हैं, वो फिर उस चीज़ में ना आगे नहीं बढ़ पाता है। देखिए अब आगे क्या है, दो लाइनें बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है। Can't you make your own mind up about anything. अब ये सब तो हो गया भाई, बच्चा है, आपने उसको टोकते रहे टोकते रहे टोकते रहे, अब लास्ट वाली लाइन में बेचारा वो बड़ा हो गया है। बड़ा होने के बाद फिर वही बंदा क्या बोलता है उसको, तुम कैसे इंसान हो, तुम अपना डिसीजन खुद नहीं ले सकते, तुम्हारे पास दिमाग नहीं है, तुम इतना नहीं सोच सकते। अरे भाई तुमने उसके दिमाग को बढ़ने कहाँ दिया, वो बढ़ता उसका दिमाग तो वो सोचता, तो तुमसे इतना नहीं पूछता। अब तुमने उसके दिमाग को मार मार के, थप्पड़ मार मार के, टोक टोक के छोटा रख दिया और अब बोलते हो कि तुम अपने से कोई डिसीजन नहीं ले सकते। वाह, बचपन में बेचारा कुछ भी डिसीजन लेता था तो एक ये गलत है, ऐसा नहीं ऐसा करो।
तो गलती तो आपने की, बच्चा अब आप पे डिपेंड हो गया, अब आप बड़े हो गए बच्चे पे बोलते हो, आप खुद इंडिपेंडेंट बनो। How is it possible? It means यहाँ पर जो राइटर है वो ये बोलना चाहते हैं कि बच्चों को टोको, बट इतना मत टोको कि वो अपने सेल्फ डिसीजन ना ले पाए, अपने स्किल डेवलप ना कर पाए, अपने आप को कंप्रेस कर ले। बस इतना ही इस पोएम में बोला जा रहा है कि जितने हमारे बड़े लोग हैं वो टोकते हैं, बड़े का टोकना अच्छा होता है, वो बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें सिखाते हैं, लेकिन कई बार इतना टोक देते हैं कि वो बच्चे कुछ सीख ही नहीं पाते, इवन वो पूरा अगले बंदे पे डिपेंड हो जाते हैं, है ना। तो अगर इस पोएम से कुछ लोगों को ये सीख मिलती है तो प्लीज़ फॉलो कीजिए। और ऐसा नहीं है कि आप बच्चे को बिल्कुल मत टोकिए, टोकिए, लेकिन कुछ चीज़ों के लिए टोकिए, हर चीज़ के लिए डोंट का यूज़ प्लीज़ मत कीजिए, ठीक है। तो इसी के साथ मेरा ये पोएम सेशन ओवर होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पोएम बहुत पसंद आई होगी और समझ में भी बहुत अच्छे से आई होगी। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you so much, take care, bye bye.